ग्रामीडों ने कस्तूरी बड़े पैमाने पर 20 फीट अजगर और उसके दोस्त तो उन्हें एक स्टर फ्राई में पकाना बॉर्ण्यों में जंगली पेड़ों में गहरे पेड़ में रोमिंग सरीशरी पाए गए यहाँ विश्वसनी अक्षन है कि ग्रामीडों ने एक पुरिश के साथ 20 फीट लंबी महिला अजगर मिलना पाया उन्हें मारने से पहले उन्हें एक टीखा तलना में पकाने के लिए स्थानिय लोग शिकार से बाहर थे जब उन्होंने बोर्नियों के मलेश अंद्वीप पर शनिवार की दुपेहर को गिरने वाले पेड़ के अंदर से आने वाली अजीब आवाज सुनाई जिग्यासू विच्छाल के माध्यम से काटने के लिए एक चिन साका इस्तमाल करते थे और रोमिंग सरीश रुप को देखने के लिए रोमान चित थे उन्हें दूरस्थ सर्वाक शेत्र में एक विनम्रता माना जाता है काई पुरुषों ने जानवरों को खीच कर बाहर खीच लिया इससे पहले कि उन्हें स्थानिय पाक रीदी रिवाजों के अनुसार तली हुई या ग्रील किये जाने के बाद एक ट्रक में गोली मार कर रखा गया प्रसन स्थानिय तिंसंगुजगर 60 नई कहा कि कैरवीत नदी के निकट पिंटुलू के शहर में ग्रामीनों को अगले दिन मांस पर भोज होगा श्री उज्जांग ने कहा वे लकडी में छेद में नीचे देखा और एक छोटे पुरुष सांप के साथ महिला संभोग देखने के लिए आश्चर अचके था हमें उन तक पहुँचने के लिए लकडी को विभाजित करना पड़ा था और उनके आकार और स्थेती के कारण सांप को निकालना मुश्किल था वे एक साथ बंद थे मैं और भी आश्चर अचके था क्यूंकि मैंने पहले सांपों को कभी नहीं देखा और कभी भी एक विशाल अजगर नहीं देखा जो इस तरहें से पांच मीटर लंबा था नर अजगर काफी छोटा था यह एक अगभुत खटना थी और मैंने दो सरीसरी पों को शूट करने के लिए रवाना किया क्यूंकि हमारे समुदाए के लिए यह एक विदेशी व्यंजन है जो हमारी पसंदीदा डिश भी है